नमस्ते दोस्तों, आप लोग कैसे हैं? आशा करता हूं आप लोग बहुत अच्छे हो। दोस्तों आज हम बात करेंगे कोस्ट गार्ड yantrik और navik का जो ऑनलाइन फॉर्म निकला हुआ है उसके बारे में। देखिए दोस्तों, इस वीडियो में हम बात करेंगे एज आपकी कितनी मांग रही है, सिलेबस पूरा डिटेल से बात करेंगे, सिलेबस क्या है दोस्तों, ठीक है, कौन कौन भर सकता है, कब भर सकता है, कितने परसेंट आपका मार्क्स है टेंथ में और ट्वेल्थ में, ताकि आपका admit card आ जाए, उस पर भी बात करेंगे दोस्तों। चलिए पहले वीडियो को शुरू करते हैं। देखिए दोस्तों, अगर सबसे पहले अगर बात करें टोटल नंबर ऑफ पोस्ट की तो 322 पोस्ट है, ठीक है। तो अच्छा खासा पोस्ट है दोस्तों, नेवी एयरफोर्स में इतना ही पोस्ट निकलता है, तो ये संख्या अच्छा खासा मान सकते हैं। पिछला बार साढ़े तीन सौ के आसपास पोस्ट है, ठीक है। अप्लाई करने का डेट दोस्तों ध्यान से सुनिएगा, चार जनवरी से अप्लाई होगा, लास्ट डेट है तो चौदह जनवरी तक पाँच बजे शाम तक, ठीक है। देखिए आपको क्या करना है, सात तक या ज़्यादा से ज़्यादा दस के तक दोस्तों जनवरी तक आपको अप्लाई कर देना है, नहीं तो बाद में सर्वर स्लो हो जाता है। बहुत सारे बच्चे कहते हैं सर फॉर्म जो है दोस्तों ऑनलाइन खुल ही नहीं रहा है दोस्तों, ये प्रॉब्लम हो रहा है सर, ये प्रॉब्लम हो रहा है। तो प्रॉब्लम क्यों होता है, आप लास्ट डेट में भरते हैं, बारह तेरह को भरिएगा प्रॉब्लम हो जाएगा। तो बार बार मैं आपसे कहता हूँ कि पहले ही भरिए, ठीक है। फी की बात करें, जनरल ओबीसी या ईडब्ल्यूएस कैंडिडेट है तो ढाई सौ रुपये लगेंगे, बाकी कैटेगरी का एक भी रुपये लगने वाला नहीं है, ठीक है। सबसे ज़्यादा दोस्तों इंपॉर्टेंट सवाल पूछा जाता है कमेंट के माध्यम से, सर एज हमारा बताइए। देखिए अट्ठारह से बाईस साल आपका एज होना चाहिए। अब डेट ऑफ बर्थ मैं बता देता हूँ। अगर देखिए दोस्तों navik यहाँ पर देखिए जीडी और yantrik के लिए अगर आपका जन्म दोस्तों एक आठ यानी एक अगस्त दो हज़ार से लेके दोस्तों इकतीस दोस्तों इकतीस जुलाई दो हज़ार चार तक हुआ है दोस्तों, तो आप अप्लाई कर सकते हैं, ठीक है। देखिए कंफर्म दोस्तों याद कर लीजिएगा, एक आठ दो हज़ार से लेकर इकतीस सात दो हज़ार चार के बीच अगर आपका जन्म हुआ है, आप navik gd और yantrik पोस्ट के लिए अप्लाई कर सकते हैं, ठीक है, क्लियर है। देखिए अब दोस्तों बात करते हैं navik DB के लिए, ठीक है। navik DB के लिए आपका जन्म क्या होना चाहिए, कितना के बीच होना चाहिए, एक दस दो हज़ार से लेकर दोस्तों तीस नौ दो हज़ार चार के बीच आप, आपका जन्म हुआ है तो आप अप्लाई कर सकते हैं। क्लियर है दोस्तों, इन डेटों के बीच आकर आपका जन्म हुआ है तो आप फॉर्म भर सकते हैं, ठीक है। पोस्ट नेम, टोटल पोस्ट कितना वो भी बात कर लेते हैं। देखिए navik जनरल ड्यूटी का दोस्तों जिसको जीडी बोलते हैं, सबसे ज़्यादा इसी में पोस्ट है, दो सौ साठ पोस्ट है, ठीक है। योग्यता की हम हम बात करें टेन प्लस टू यानी इंटरमीडिएट होना चाहिए, ठीक है। साथ में दोस्तों इंटरमीडिएट में आपका फिजिक्स और मैथ एज अ सब्जेक्ट होना चाहिए, यानी आप फिजिक्स और मैथ से पढ़े हुए हैं टेन प्लस टू तो आप भर सकते हैं, ठीक है। चलिए navik डोमेस्टिक ब्रांच की बात करें डीबी का दोस्तों थर्टी फाइव पोस्ट है, इसके लिए केवल टेंथ पास मांग रहा है, ठीक है। सैलरी भी बताएंगे दोस्तों, अच्छा खासा सैलरी मिलता है, ठीक है। yantrik की अगर बात करें ट्वेंटी सेवन यानी सत्ताईस पोस्ट है, इसके लिए दोस्तों आपका टेंथ, टेंथ पास होना चाहिए, साथ में आपका इंजीनियरिंग में दोस्तों डिप्लोमा होना चाहिए, इलेक्ट्रीशियन में, मैकेनिकल में, इलेक्ट्रॉनिक में या टेलीकम्युनिकेशन में, तो ये डिग्री आपके पास होनी चाहिए, तभी आप अप्लाई कर सकते हैं, ठीक है। सिलेबस बताता हूँ, उसके बाद बताऊँगा कितने परसेंट मार्क्स पर आपका सारा मतलब admit card जारी होगा।
सबसे पहले दोस्तों ध्यान सुनिएगा, navik डीबी का सिलेबस में बात कर रहा हूँ, किसका, navik डीबी का, ठीक है, जिसका 35 पोस्ट है। देखिए सेक्शन वन इसमें होता है, सेक्शन वन ध्यान से सुनिएगा सिलेबस का। देखिए मैथ में दोस्तों आपका 20 क्वेश्चन रहेगा, मैथ से, साइंस से 10 रहेगा, इंग्लिश से 15 रहेगा, रीजनिंग से 10 और जीके से 5 क्वेश्चन रहेगा। यानी टोटल क्वेश्चन की बात करें तो 60 क्वेश्चन पूछा जाएगा, 60 नंबर का ही होगा, यानी एक क्वेश्चन दोस्तों एक नंबर का होगा। 45 मिनट का दोस्तों आपका समय मिलेगा, ठीक है, क्लियर है। देखिए दोस्तों इसमें पासिंग मार्क की बात करें तो मिनिमम पासिंग मार्क लाना जरूरी है। जनरल ओबीसी ईडब्ल्यूएस का 30 नंबर, बाकी एससी एसटी कैंडिडेट है तो 27 नंबर मिनिमम आपको मार्क्स लाना है, इससे कम रहेगा आपको डिस्क्वालीफाई कर दिया जाएगा, ठीक है। ये सिलेबस दोस्तों आपने जान लिया, ठीक है। अब navik gd का सिलेबस जनरल ड्यूटी का सबसे ज़्यादा इसी में पोस्ट है दोस्तों, 260 पोस्ट है। इसका सिलेबस ध्यान से सुनिएगा, section one plus section two. Section one में ये जितना भी दोस्तों मैंने बताया, जैसे कि मैथ 20 नंबर का, साइंस 10 नंबर का, इंग्लिश 15, रीजनिंग 10 और जीके, ये दोस्तों सिलेबस रहेगा gd का मतलब सिलेबस, ठीक है। सेक्शन वन वाला सारा रहेगा, अलग से सेक्शन टू जुड़ जाएगा इसमें। सेक्शन टू में क्या जुड़ जाएगा, यहाँ पर देखिएगा, मैथ 25 नंबर का रहेगा, ठीक है, फिजिक्स आपका 25 नंबर का रहेगा, ठीक है। टोटल दोस्तों अगर हम बात करें तो 50 नंबर का होगा, 50 मार्क का, मतलब 50 क्वेश्चन 50 मार्क का रहेगा। इसमें 30 मिनट आपका समय मिलेगा, ठीक है। चलिए यहाँ पर अगर हम पासिंग मार्क की दोस्तों हम बात करें तो section one plus section two में दोस्तों जनरल ईडब्ल्यूएस और ओबीसी का 30 नंबर लाना सेक्शन वन में जरूरी है। सेक्शन टू में दोस्तों एससी एसटी का 27 नंबर, सेक्शन टू में दोस्तों अगर 20 नंबर और सेक्शन टू में 17 नंबर, ठीक है। सेक्शन वन में अगर आप जनरल ओबीसी ईडब्ल्यूएस है तो सेक्शन वन में आपका 30 नंबर लाना है, ठीक है। और दोस्तों अगर हम बात करें सेक्शन टू में तो 20 नंबर लाना जरूरी है, ठीक है। इसी तरह एससी एसटी कैंडिडेट का 27 और 17 नंबर सेक्शन वन और टू में अलग अलग है, यहाँ पे लिखा हुआ आप देख सकते हैं, ठीक है। yantrik अगर हम दोस्तों सिलेबस की हम बात करें तो yantrik का सिलेबस दोस्तों इलेक्ट्रीशियन, इलेक्ट्रॉनिक्स और मैकेनिकल का दोस्तों सेक्शन वन सारा में पूछा जाएगा, ठीक है। सेक्शन वन तो जो, जो यहाँ पर मैंने बताया है दोस्तों ये सेक्शन वन सारा में रहेगा, ठीक है। इसके अलावा अलग से क्या जुड़ जाएगा दोस्तों, सेक्शन थ्री, सेक्शन थ्री में क्या हो जाएगा, जो आपका डिपार्टमेंट है इंजीनियरिंग में दोस्तों वो जुड़ जाएगा, जैसे इलेक्ट्रॉनिक हो गया, ठीक है, इलेक्ट्रॉनिक हो गया, इलेक्ट्रीशियन हो गया, मैकेनिकल हो गया, ठीक है। इसमें दोस्तों 50 नंबर 30 मिनट समय मिलेगा, ठीक है। क्लियर दोस्तों, सिलेबस में कोई डाउट हो तो कमेंट के माध्यम से पूछ लीजिएगा। सबसे ज़्यादा पोस्ट पे क्या अप्लाई होगा, 260 पोस्ट है दोस्तों जनरल ड्यूटी का, इसी में सबसे ज़्यादा बच्चे अप्लाई करेंगे। इसका सिलेबस यहाँ पे लिखा हुआ है, ठीक है, क्लियर दोस्तों। अब दोस्तों सवाल ये उठता है कि सर हमारा, पूछते हैं बहुत सारे स्टूडेंट, सर हमारा 60% है, 65% है, 50% है, तो क्या हमारा admit card आ पाएगा? तो कि ये सवाल कहाँ से उठ रहा है, आपको पता है हाल ही में दोस्तों नेवी का दोस्तों, ठीक है, नेवी का एमआर का फॉर्म आया था, ठीक है, या दोस्तों इसके अलावा एसएसआर का आता है, ठीक है, एसएसआर हो गया उसका फॉर्म आता है, ठीक है। तो उसमें दोस्तों हमने देखा था कि मात्र वैकेंसी से 10 गुना या 5 गुना ही स्टूडेंट को बुला रहा था, मतलब उस उनका ही admit card जारी कर रहा था, ठीक है। तो ऑल INDIA से दोस्तों लाखों फॉर्म अप्लाई होता है और मात्र वैकेंसी से 5 गुना या 10 गुना admit card जारी होगा तो कौन सा बेसिस पर लोगों को छाटेगा, मतलब आपका मार्क्स के अनुसार, टेंथ या ट्वेल्थ के मार्क्स के अनुसार दोस्तों लोगों का admit card, जिसका ज़्यादा मार्क्स है उसका admit card जारी होता है। क्या दोस्तों इसमें भी देखने को मिलेगा? देखिए मुझे लगता है दोस्तों इसमें आपको केवल कितना भी नंबर है उतना पर ही दोस्तों आपका admit card जारी कर दिया जाएगा, ठीक है। बस आपका जो मिनिमम क्वालिफिकेशन है वही है, ठीक है। तो कोई चिंता की बात नहीं है दोस्तों, अस्सी परसेंट हो नब्बे परसेंट हो, उतना ही हमारा जरूरी है, ठीक है। तो सभी का admit card आ जाएगा, ठीक है, क्लियर है दोस्तों। अब देखिए दोस्तों सैलरी क्या मिलेगा, देखिए अलग अलग सैलरी होता है। हम अगर जीडी के सैलरी की बात करें दोस्तों, ठीक है, जीडी के सैलरी क्या मिलेगा, देखिए इक्कीस हज़ार जो बेसिक सैलरी है दोस्तों इक्कीस हज़ार सात सौ रुपये है, ठीक है, बेसिक सैलरी की बात करना। उसके अलावा जो अलग से आपका जो भत्ते मिलते हैं, भत्ते को अगर जोड़ लीजिएगा दोस्तों, सैलरी आपका करीब करीब कितना हो जाएगा, पच्चीस हज़ार से लेकर पच्चीस के से लेकर दोस्तों आपका ट्वेंटी एट के के बीच, के एक मतलब हज़ार होता है, इतना तो सैलरी आपको मिलेगा ही मिलेगा, ठीक है। डीबी का भी सैलरी दोस्तों सेम ही होता है, ठीक है, हाँ डीबी का सैलरी दोस्तों सेम ही होता है, इतना ही मिलता है, बाकी आपका अलाउंस वलाउंस मिलकर ज़्यादा बन जाएगा, ठीक है। yantrik का सैलरी दोस्तों कितना होता है, yantrik का सैलरी दोस्तों आपका उनतीस हज़ार प्लस ही होता है, ठीक है। उसके बाद जो भत्ते वगैरह मिलता है तो थर्टी फाइव थाउजेंड के आसपास आपके सैलरी बनेगी। ये दोस्तों सैलरी हो गया, अच्छा खासा सैलरी है दोस्तों, एक तरह का ड्रीम जॉब है, तो आप जरूर आप फॉर्म अप्लाई कीजिएगा, ठीक है। आपको दोस्तों कौन से बुक से पढ़ना है, क्या कैसे पढ़ना है, डेली का क्या रूटीन होना चाहिए, उस पर हमने एक डिटेल्स दोस्तों वीडियो बनाया हुआ है बहुत पहले ही दोस्तों, पिछला वैकेंसी आया था उसी टाइम। अगर वो आपने वो वीडियो नहीं देखा है तो वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मैंने लिंक दे दूंगा, या यहाँ पर आई बटन पर लिंक आ रहा होगा दोस्तों, जाके वीडियो को जरूर देख लीजिएगा, ठीक है। देखिए दोस्तों यही सब आपको बताना था। देखिए सबसे ज़्यादा कन्फ्यूजन लड़कों को क्या होता है, बहुत सारे छात्र पूछते हैं सर हमारा एज में प्रॉब्लम है, इतना एज है क्या मैं अप्लाई कर सकता हूँ। तो यहाँ पर स्पष्ट रूप से लिखा हुआ है दोस्तों कि आपका एज इतना के बीच अगर आपका जन्म हुआ है तो आप भर सकते हैं, कौन से पोस्ट के लिए, navik gd और yantrik के लिए, ठीक है। इसके अलावा दोस्तों अगर आप navik DB के लिए भरना चाहते हैं तो आपका जन्म यहाँ पर लिखा हुआ इतना के बीच में है तो आप अप्लाई कर सकते हैं। सिलेबस में कोई कन्फ्यूजन नहीं होना चाहिए, क्लियर है दोस्तों। सिलेबस यहाँ पर सेक्शन वन सारा में पूछा जाएगा, सेक्शन वन में साठ क्वेश्चन है, साठ मार्क्स का पैंतालीस नंबर का समय मिलेगा। मिनिमम क्वालिफिकेशन मार्क्स हमने बता दिया, इतना तो लाना जरूरी है दोस्तों, ठीक है। इसके अलावा दोस्तों देखिए यहाँ पे हम बात करें सबसे पहले कि एज तो हमने बता दिया। अब दोस्तों तैयारी के, जैसे कि मैंने बताया कि पिछले वीडियो में हमने बताया है कि क्या पढ़ना है, डेली कितने घंटे पढ़ना है, मैं थोड़ा सा आपको बता देता हूँ। देखिए सबसे पहले मिनिमम आपको जो विषय में आपकी कमजोरी है, देखिए बहुत सारे छात्र को जीके में प्रॉब्लम होता है, बहुत सारे छात्रों को मैथ में प्रॉब्लम होता है, जो आपका वीक सब्जेक्ट है दोस्तों उस पर सबसे ज़्यादा ध्यान देने की ज़रूरत है, ठीक है। चलिए दोस्तों फिलहाल वीडियो में बस इतना ही रखते हैं, कोई सवाल हो तो कमेंट के माध्यम से पूछ लीजिएगा, ठीक है। चैनल को दोस्तों आप लोग जरूर सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबाइएगा, कोई भी नई वैकेंसी आती है सारा का अपडेट हमारे चैनल के माध्यम से दोस्तों आप लोगों को हम प्रोवाइड करवाते हैं, इसलिए जरूर सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबाइएगा दोस्तों, ठीक है। धन्यवाद।